2023 मार्केट्स के लिए थोड़ा वॉलेटाइल जरूर रह सकता है, लेकिन तीन ऐसे सेक्टर्स हैं जहां पर वैल्यूएशंस काफी अट्रैक्टिव हैं और यहां इन्वेस्टर्स के लिए अच्छी वेल्थ भी क्रिएट हो सकती है। First, pharma space. Sun Pharma और सिप्ला को अगर हम छोड़ दें तो फार्मा स्पेस की ज़्यादातर कंपनीज ने 2022 के अंदर कोई बहुत अच्छे रिटर्न्स नहीं दिए थे, लेकिन 2023 के अंदर फार्मा स्पेस की चमक फिर से लौट सकती है। इसलिए फार्मा स्पेस के अंदर अच्छी कंपनीज यानी कि जिनकी डेट कम हो और कंसिस्टेंट ग्रोथ हो, जैसे कि डॉक्टर रेड्डीज और डिवीज जैसी कंपनीज के ऊपर हम जरूर फोकस कर सकते हैं। सेकंड, IT. ऊपर के लेवल से अच्छी खासी गिरावट दिखा देने के बाद अब IT space भी बहुत अच्छे वैल्यूएशंस के ऊपर आ चुका है और हम जानते हैं कि IT space के इन्वेस्टर्स को सरप्लस कैश और बायबैक्स की एडवांटेज भी मिलती है, इसलिए इन्फोसिस और टीसीएस जैसी IT companies के ऊपर भी हमें 2023 के अंदर जरूर फोकस करना चाहिए। और थर्ड है मेटल स्पेस। अच्छा dividend track record, strong parent group और कंसिस्टेंट प्रॉफिटेबिलिटी वाली मेटल कंपनीज के ऊपर भी हमें जरूर फोकस करना चाहिए, क्योंकि इस साल मेटल स्पेस के अंदर भी हमें एक अच्छे रिटर्न्स जरूर देखने को मिल सकते हैं। तो टाटा स्टील, जेएसडब्ल्यू स्टील और वेदांता जैसी स्ट्रॉन्ग कंपनीज के ऊपर भी हमें जरूर ध्यान रखना चाहिए।